नमस्कार, Khabrain Abhi Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राजश्री थवाईत। जी हाँ, अपने भविष्य की चिंता हर किसी को होती है और जब नया साल आने वाला हो या नए साल की शुरुआत होने वाली हो तो ऐसे में हर कोई चाहता है ये जानना कि उसका आने वाला जो नया साल है वो कैसा बीतेगा, क्या कुछ अच्छी चीजें होने वाली है, अगर कोई बुरी चीजें होने वाली है तो उससे कैसे बचा जाए, ये भी हर कोई जानना चाहता है। ऐसे में Khabrain Abhi Tak ने एक शो आपके लिए लेकर हम आए हैं जिसमें हमारे साथ एक मेहमान भी मौजूद हैं जो आपको सभी चीजें बताने वाले हैं कि अगला आने वाला एक साल जो है ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से कैसा रहने वाला है और उस एक साल में आपको किन किन चीजों से बचकर रहना है, कौन सी Rashifal वालों का दिन कैसा रहेगा, ये भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए, जो हमारे साथ मेहमान है उससे भी आपका परिचय करवा देते हैं। हमारे साथ ज्योतिषाचार्य मदन गुप्ता सपाटू जी मौजूद है स्टूडियो में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
जी, सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और ये 2020 उनके लिए बहुत ही मंगलमय हो, इस भावना के साथ आज हम इकट्ठे हुए हैं।
बिल्कुल जी, और जो मन की शंकाएं हैं वो भी हम दूर करने वाले हैं कि आगे आने वाला एक साल आपका कैसा बीतेगा।
बिल्कुल
हालांकि हम यही उम्मीद करेंगे कि आने वाला साल है वो पिछले साल के मुकाबले और अच्छा हो आपका।
जी, होना भी चाहिए ना।
बिल्कुल। <laughs> चलिए तो शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की और अ, सबसे पहले सपाटू जी हम सहयोग की ही बात कर लेते हैं, क्योंकि क्या कुछ सहयोग आने वाले जो 2020 आपने कहा है कि उसमें क्या कुछ सहयोग देखने को मिलेगा।
जी देखिए, जो नया साल आरंभ हो रहा है इसमें पहले तो हम अंक की बात करते हैं।
जी। हाँ।
जो नया साल है वह पहली जनवरी को ही आरंभ होता है और इस बारी पहली जनवरी 2020 का अगर आप एक एक दो हज़ार का 2020 का टोटल करें तो क्या निकलेगा?
जी। हाँ। बीस का देख जी।
टोटल आता है छः और 2020 का टोटल आता है चार।
छह जी। हम्म।
और नया साल कौन से दिन शुरू हो रहा है?
एक बुधवार को जी।
बुधवार को।
<laughs>
एक और बड़ा संयोग इस बारी जो आपने संयोग की बात की तो संयोग की बात भी कर लें।
हाँ हाँ। जी।
आ, हमारे देश में दो बार नया साल मनाया जाता है, एक तो पहली जनवरी को और दूसरा हिंदू संस्कृति यानी जो भारतीय संस्कृति के हिसाब से जब विक्रम संवत आरंभ होता है उसको भी हम नववर्ष बोलते हैं, नव संवत बोलते हैं, और वो आरंभ होगा 25 मार्च को।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म।
और देखिए मज़े की बात क्या है, ये संयोग है कि दोनों ही दिन बुधवार हैं।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हम्म।
तो बुधवार है और बुध किस चीज़ का प्रतिनिधि कर प्रतिनिधि है? एक तो जो हम बातचीत कर रहे हैं कम्युनिकेशन, कंप्यूटर, संचार व्यवस्था, ठीक है, वाणिज्य यानी कॉमर्स, और जो टोटल दो जमा दो चार,
बिल्कुल। हाँ हाँ। कंप्यूटर। जी। हम्म हम्म। कॉमर्स। हम्म।
ये राहु का प्रतीक है।
जी।
तो इस बारी जो आधिपत्य रहेगा, जो डोमिनेट करेंगे वो तीन प्लेनेट करेंगे। नंबर एक, पहले तो बुध,
हम्म।
जी।
दूसरा है राहु।
हम्म।
बुध का नंबर तीन है, राहु का नंबर चार है।
जी।
और एक और संयोग क्या बन रहा है कि जो नया संवत आरंभ होगा उसका जो राजा है वो भी बुध है।
हम्म। हाँ।
तो क्या हुआ कि बुध कहाँ कहाँ आ गया और बुध का आधिपत्य हमारे जीवन में, हमारे देश में रहेगा।
बिल्कुल। हम्म।
चार नंबर होता है राहु। राहु आप जानते हैं किस किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, जैसे नई टेक्निक।
जी। हाँ, हाँ, हाँ।
ज्योतिष में राहु जो रिप्रेजेंट करता है वो कंप्यूटर को करता है, यानी जितना भी हमारा सॉफ्टवेयर चल रहा है, जो ये प्रोग्राम दर्शक हमारे देख रहे हैं, ये सब राहु के कारण ही है।
जी। हम्म।
राहु एक नई दिशा देता है, कुछ नयापन जो अनट्रेडिशनल है, यानी जितना भी हमारे देश में या पूरे world में जो कुछ हो रहा है, वो जो नई तकनीक आ रही है, इन्वेस्टिगेशंस हो रही है, इनोवेशंस हो रही हैं, वो सब राहु के कारण ही है।
हम्म। बिल्कुल।
तो कहने का मतलब ये है कि जो 2020 का साल है, इसमें राहु डोमिनेट करेगा, बुध डोमिनेट करेगा। और यहाँ खुशी की बात क्या है, जो हमारे दर्शक हैं अगर वो देखें, अगर उनकी डेट ऑफ बर्थ में दो है, यानी चंद्रमा का ये अंक है, क्योंकि 2020 में दो बार तो दो आ गया और दो बार जीरो आ गई, तो जो दो नंबर वाले हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। तो फिर वाकई।
फिर जो दो जमा दो जमा दो, ये जो चार का है उनके लिए अच्छा रहेगा, यानी जिनके डेट में दो है और बुध का यानी तीन है, चार है, और इसी तरह जो पाँच का अंक है वो भी बुध से रिलेटेड है।
चार बार। जी, उनके लिए भी अच्छा होगा। हाँ, हाँ। तीन है। हम्म।
तो ये जो नंबर हैं दो तीन चार पाँच, जिनके डेट ऑफ बर्थ में ये नंबर आ रहे हैं, चाहे वो पहला नंबर है, जैसे एक तारीख है किसी की, एक जनवरी ही समझिए कि बर्थडे है, या दो जनवरी बर्थडे है, चार जनवरी बर्थडे, या पूरे साल में ये नंबर कहीं भी आते हैं, टोटल आता है अगर डेट ऑफ बर्थ का, या जिनका जन्म बुधवार को हुआ है, तो उनके लिए ये साल बहुत ही मंगलमय होगा।
बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, जी। बिल्कुल। और मैं एक सवाल आपसे पूछूँगी, जो अंक आपने बताए हैं, अगर किसी का जन्मदिन एक फरवरी है तो उसका क्या अंक होगा?
हाँ, उसको भी हम एक ही लेंगे, एक ही लेंगे।
जैसे अगर एक जी।
और जैसे अब अगर वो टोटल करके देख लें, जैसे मान लो 10 मई 1950 किसी का बर्थडे है, अगर हम उसका टोटल करें तो हमारे ये इस ग्रुप के भी लोग देख रहे होंगे जो जो 70 साल के भी हो रहे हैं, नया साल तो सबके लिए है, तो 10 मई 1950 का जो टोटल है तीन आता है।
हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ। हाँ। जी। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा।
तो पहला नंबर तो एक हो गया, और लास्ट का नंबर जिसे लाइफ पाथ बोलते हैं वो तीन नंबर है, वो बुध का है,
हाँ। जी। जी, तो यानी वो बुध का माना जाता है।
बुध का भी है और उसमें जुपिटर का भी है, क्योंकि अंक विज्ञान और ज्योतिष शास्त्र में अंकों को अलग-अलग रिप्रेजेंट करते हैं। तो कुल मिलाकर जिन लोगों की पहली तारीख है, दो तारीख है, चार तारीख है और पाँच तारीख है, उनके लिए अच्छा रहेगा। एक और आगे, एक स्टेप और थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगर आप एक एक दो हज़ार बीस को जमा करें तो क्या आता है?
हाँ, हाँ, छः, हाँ,
छः आएगा। तो छः अंक वालों के लिए भी अच्छा है।
बिल्कुल,
तो कहने का मतलब है जो 2020 का साल जो आरंभ हो रहा है वो कितने लोगों के लिए अच्छा होगा, ये सब आप अपने अपने अंकों के हिसाब से भी जान सकते हैं, अपने अपने जन्मपत्रियों के हिसाब से भी जान सकते हैं।
हाँ हाँ, बिल्कुल, के हिसाब से भी जान सकते हैं जी।
और जिनका जन्म भी बुधवार को हुआ था वो भी उनके बल्ले बल्ले है।
वो उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है। बिल्कुल, आपने मतलब एक तरह से तरीका बता दिया कि कैसे वो जान ले।
जी, कैसा रहेगा 2020 आपके लिए? 2020 इसका आरंभ ही, आगाज ही हो रहा है पहली जनवरी को, नए साल को, और दिन पड़ रहा है बुधवार। नया संवत भी होगा 25 मार्च को बुधवार को। दो जीरो दो जीरो इसका टोटल आता है चार, जिसका मालिक है राहु, और राहु देता है कुछ नई बातें, नया जीवन, नई सोच, नया विचार, नई टेक्निक। कुल मिलाकर 2020 में यदि पंचांग की बात करें तो इस बारी राजा होगा बुध। अभिप्राय ये रहेगा कि 2020 में बुध ग्रह और राहु ये सब डोमिनेट करेंगे हमारे जीवन को। 2020 में भारत बनेगा विश्व गुरु, मोदी लीड करेंगे भारत को। इसके अलावा 2020 में क्रांति आएगी कंप्यूटर के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में। जो उपद्रव चल रहे हैं 24 जनवरी के बाद समाप्त हो जाएंगे। देश को स्थायित्व मिलेगा जब शनि करेगा राशि परिवर्तन 24 जनवरी को। कुल मिलाकर 2020 का जो साल है वो भारत के लिए बहुत ही अच्छा है, बुद्धिजीवियों के लिए अच्छा है। बुध सभी को देगा बुद्धि, सद्बुद्धि, और भारत बढ़ाएगा एक कदम आगे विश्व गुरु बनने के लिए। कुल मिलाकर 2020 सभी भारतीयों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है।
अब अगर हम बात करें कि ओवरऑल कि आने वाला साल कैसा रहने वाला है, यानी कि 2020 का स्वरूप क्या होगा, अगर ये सवाल हो तो फिर कैसे देखते हैं आप 2020 को?
देखिए, 2020 में कुछ घटनाएं ज्योतिष के हिसाब से देखिए, क्योंकि हमारा कार्यक्रम ज्योतिष पर आधारित है।
जी। हाँ हाँ।
कुछ बड़े ग्रह हैं, जैसे शनि एक बहुत बड़ा ग्रह माना जाता है, गुरु बहुत बड़ा ग्रह माना जाता है, और गुरु अभी आपने देखा होगा कि पाँच नवंबर को ही चेंज हुआ है, यानी अपनी धनु राशि में आया है।
जी। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
शनि अभी जो आ रहे हैं 24 जनवरी को, वो मकर राशि में आएंगे और ये ढाई साल रहेंगे। तो एक तो खुशखबरी उन लोगों के लिए जिनकी साढ़े सती चल रही थी, कुछ लोगों की साढ़े सती अभी हम बताएंगे जब Rashifal बताएंगे कि कईयों की साढ़े सती ख़त्म हो गई है और कुछ लोगों की लग रही है, जैसे कुंभ राशि वालों की लग रही है, वृश्चिक राशि वालों की ख़त्म हो रही है।
जी। हाँ, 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 बिल्कुल। हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ।
इसी प्रकार शनि का ढैया जो है वो आ, किसी का लग रहा है, किसी का ख़त्म हो रहा है।
खत्म, किसी का खत्म होने वाला होगा, बिल्कुल।
पंजाबी में एक कहावत है, माँ किसे नु वादी किसे नु स्वादी।
अच्छा।
किसी की साढ़े सती अच्छी होगी तो किसी की जो जा रही है वो बेचारे शुक्र मनाएंगे कि शनि महाराज गए।
हाँ, किसी के वो जी।
लेकिन जिनका शनि अच्छा है उनके लिए साढ़े सती अच्छी होगी।
हाँ, हाँ।
जैसे मकर राशि की साढ़े सती बीच में आ गई, कुंभ राशि वालों की स्टार्ट हो रही है, मीन राशि वालों की स्टार्ट हो रही है, तो उनके अलग अलग उनके राशि के हिसाब से फ़ायदे होंगे।
बिल्कुल।
और गुरु और शनि ये दो बड़े ग्रह हैं और जीवन में इनका बहुत महत्व रहता है। तो हम जब Rashifal की बात करेंगे तो इन इन संदर्भों को भी हम ध्यान में रखेंगे।
बिल्कुल।
इसके अलावा एक और बड़ी घटनाएं जो 2020 में होने वाली हैं, जैसे अभी 26 दिसंबर को इस उन ग्रहण था, 2019 का लास्ट ग्रहण था।
जी। जी, ग्रहण हटा है।
इसी प्रकार जो 2020 है उसमें छः ग्रहण लगेंगे। पहला तो ग्यारह दस और ग्यारह जनवरी को ही लग जाएगा, चंद्र ग्रहण है जी।
पहले ही महीने में। अच्छा।
और जो लास्ट ग्रह ग्रहण होगा वो 14 दिसंबर को होगा। तो छः ग्रहण होंगे।
अच्छा।
तो ग्रहणों का भी हमारे जीवन में बहुत एक महत्व रहता है।
महत्व है। जी।
खाली जीवन में नहीं है, पूरे देश पर रहता है, पूरी धरती पर रहता है। आपने देखा होगा कि जब भी ग्रहण लगते हैं, चंद्र ग्रहण हो, सूर्य ग्रहण हो, इसके 41 दिन अंदर और 41 दिन बाद में कहीं ना कहीं भूकंप आने की स्थिति रहती है, या बाढ़ या जो प्राकृतिक आपदाएं हैं ये भी आ जाती हैं।
हाँ, हाँ।
जैसे अभी आपने देखा होगा 26 दिसंबर को ग्रहण था और उससे तीन चार रोज पहले एक बड़ा झटका धरती पर लगा।
हाँ, हम्म। हम्म, लगा, जी।
और इसके साथ साथ बहुत सारे देशों में उपद्रव होने के डर होते हैं, भूस्खलन हो जाता है, बाढ़ आ जाती है, जैसे अब ठंड इस बारी ज़्यादा होगी, तो इस तरह का ग्रहण का असर भी बहुत होता है।
बिल्कुल। यानी कि जो वेदर है या मौसम कह सकते हो उस, उसके साथ जी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और ज्योतिष शास्त्र तो आ, सबसे पहले बताता है कि क्या कुछ होने वाला है।
हम्म, बिल्कुल।
ये जो बाढ़ की स्थिति आती है, जरूरी मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट तो है ही, कंप्यूटर साइंस हमारी चलती है, लेकिन जब ये नहीं थे तब भी हमारे यहाँ जो खेती बाड़ी होती थी वो वैज्ञानिक खेती होती थी।
हाँ, और हाँ, हाँ, हाँ।
ज्योतिष ही बताता था वर्षा कब होगी, ज्योतिष बताता था कि ग्रहण कब लगेगा।
अच्छा। जी।
तो इस तरह से ज्योतिष का महत्व तो पूरे जीवन पर सबका ही रहता है।
बिल्कुल। और अगर आर्थिक स्थिति की भी बात करें, होता अक्सर यही है कि हर कोई ये चाहता है कि मेरे घर की आर्थिक स्थिति आने वाले साल में और अच्छी हो जाए या जो बिगड़ी थी वो सुधर जाए। अगर देश की भी बात करें तो क्या इकोनॉमिक कंडीशन जो है देश की क्या रहने वाली है?
बिल्कुल, ये हर आदमी का एक, पूरे भारतवासी का एक तो ये कंसर्न रहा है, क्योंकि जैसे भी बैंक की ये व्यवस्था बहुत अच्छी नहीं रही, तो एक खुशखबरी ये रहेगी कि 2020 में जो हमारे देश की आर्थिक स्थिति है और मजबूत होगी।
जी। हाँ हाँ। जी। जी।
और कुछ हाइलाइट्स हैं जो भारत से संबंधित हैं।
हाँ हाँ। बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ। जी।
जैसे हम 2020 में विश्व गुरु बनने जा रहे हैं, यानी दूसरे देश जो है हमारी ओर देखेंगे कि हम उनका मार्गदर्शन करें, हमें किसी और देश की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा जो दूरसंचार व्यवस्था है वो और मजबूत होगी। कुछ नयापन मुझे लगता है कि ये राहु के कारण इस 2020 में आएगा कि जैसे मोबाइल्स हैं या टेलीकम्युनिकेशंस हैं या हमारा टीवी का सिस्टम है, ये और फास्ट हो जाएगा।
जी।
जितना आप देखिए, अगर हम उन्नीस सौ अस्सी की तरफ जाएं तो तो टीवी कुछ और था, आज की डेट में तो आपके मोबाइल पे टीवी है।
जी। बिल्कुल। हाँ।
तो इस तरह की जो संचार क्रांति है वो भी आएगी और देश काफ़ी हद मजबूत होगा। और दूसरी एक आम जनता जो आज देख रही है कि हमारे देश में दंगे भड़क रहे हैं, जगह जगह सांप्रदायिक उपद्रव हो रहे हैं, तो ये कब, ये आग कब बुझेगी, ये एक क्वेश्चन पूछा जाता है ना।
वाकई वाकई। हाँ हाँ।
तो जो ज्योतिष के हिसाब से हम बता सकते हैं कि ये जो आग बुझेगी ये 24 जनवरी के बाद बुझेगी।
हाँ हाँ।
24 जनवरी क्या होगा, यानी कि शनि चेंज हो रहा है, एक बड़ा ग्रह चेंज हो रहा है, उससे स्थायित्व आएगा।
जी। हाँ हाँ। हम्म।
तो ये अभी हम डिस्कस करेंगे कि क्योंकि भारत की बात कर रहे हैं, पूरे विश्व की बात कर रहे हैं, तो मोदी जी का रेफरेंस तो आना ज़रूरी है क्योंकि प्रधानमंत्री हैं हमारे।
जी। वाकई। हाँ हाँ।
कि ज्योतिष में एक और चीज़ होती है कि आपका राजा कैसा है, ये तो प्रधानमंत्री अब है ना।
वाकई। हाँ।
पहले जो ज्योतिषी होते थे, राज ज्योतिषी होते थे, वो बताते थे कि राजा का भविष्य ये है तो देश का भविष्य ऐसा होगा।
वाकई पहले राजा उसके बाद प्रजा।
बिल्कुल बिल्कुल, और वो जुड़ा होता था। अगर हमारा राजा ही ठीक नहीं है तो प्रजा ठीक नहीं होगी।
हाँ, वो अंधेर नगरी चौपट राजा।
<laughs> जी जी जी। और इसी तरह अगर प्रधानमंत्री बहुत अच्छा है किसी भी देश का हो तो वो देश आगे फला, फलता फूलता है।
जी।
तो हम थोड़ी सी बात मोदी जी की कर लें, क्योंकि 2020 की बात करें और ज्योतिष की बात करें तो आप जानते हैं कि मोदी जी का जो जन्म है वो 17 सितंबर 1950 में हुआ था और 11 बजे के लगभग समय था और वडनगर गुजरात में था।
तो यहाँ पर इनकी जो इस समय जो दशा चल रही है मोदी जी की, वो चंद्र की दशा चल रही है और ये 29 नवंबर 2021 तक चलेगी, यानी जो समय उनका बढ़िया है 2021 के नवंबर तक है। इसमें क्या होगा कि जो अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में जो मोदी जी के नेतृत्व में भारत और आगे बढ़ेगा, एशियाई देशों में हमारी छाप और बढ़ेगी और पाकिस्तान से कुछ ना कुछ अघोषित युद्ध तो चलता रहेगा, लेकिन उसको हमेशा मुंह की खानी पड़ेगी। तो इनके राज्य में काफ़ी कुछ अच्छे महत्वपूर्ण फैसले होंगे, महत्वपूर्ण फैसले होंगे। हो सकता है लोगों को पसंद ना आए, लेकिन इसके बावजूद वो काफ़ी अच्छा चलेगा। थोड़ी सी दो तीन चीज़ें और हैं जो मोदी जी के बारे में कहने की, इनका स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए और इनको माता जी का स्वास्थ्य इस बारी ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है उनकी तबीयत थोड़ी सी ढीली रहे और कुछ उलटफेर मंत्रिमंडल में मार्च 2020 में करना पड़ सकता है और कुछ विरोध विरोध इनका अधिक बढ़ सकता है देश में। जो जो सत्ता में नहीं है, जो इनके विपक्षी पार्टियां हैं, वो कोई ना कोई समस्याएं प्रधानमंत्री के लिए खड़ी करेंगे, लेकिन वो सब कुछ ठीक-ठाक निपट जाएगा। कैसा रहेगा 2020 आपके लिए? 2020 इसका आरंभ ही, आगाज ही हो रहा है पहली जनवरी को, नए साल को, और दिन पड़ रहा है बुधवार। नया संवत भी होगा 25 मार्च को बुधवार को। दो जीरो दो जीरो इसका टोटल आता है चार, जिसका मालिक है राहु, और राहु देता है कुछ नई बातें, नया जीवन, नई सोच, नया विचार, नई टेक्निक। कुल मिलाकर 2020 में यदि पंचांग की बात करें तो इस बारी राजा होगा बुध। अभिप्राय ये रहेगा कि 2020 में बुध ग्रह और राहु ये सब डोमिनेट करेंगे हमारे जीवन को। 2020 में भारत बनेगा विश्व गुरु, मोदी लीड करेंगे भारत को। इसके अलावा 2020 में क्रांति आएगी कंप्यूटर के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में। जो उपद्रव चल रहे हैं 24 जनवरी के बाद समाप्त हो जाएंगे।
देश को स्थायित्व मिलेगा जब शनि करेगा राशि परिवर्तन 24 जनवरी को। कुल मिलाकर 2020 का जो साल है वो भारत के लिए बहुत ही अच्छा है, बुद्धिजीवियों के लिए अच्छा है। बुद्ध सभी को देगा बुद्धि, सद्बुद्धि, और भारत बढ़ाएगा एक कदम आगे विश्व गुरु बनने के लिए। कुल मिलाकर 2020 सभी भारतीयों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है।
बिल्कुल, चलिए, यानी कि कुल मिलाकर जो साढ़े साती का आपने जिक्र किया था वो इनका जो चल रहा था वो खत्म हो।
जी। साढ़े वृश्चिक राशि है इनकी, तो वो खत्म हो गई है इनकी 26 जनवरी को, 24 जनवरी को।
जी बिल्कुल, हाँ हाँ, छब्बीस जनवरी जी,
तो समझिए गणतंत्र दिवस बहुत अच्छी तरह मनाया जाएगा।
अच्छी, बिल्कुल। <laughs> आगे भी आ, हम आ, चर्चा करेंगे सपाटू जी इस पूरे आ, मामले पर। आपने आर्थिक स्थिति को की भी बात कर ली, देश को लेकर भी हमने बात की है, विदेशी हाँ संबंध को लेकर, पाकिस्तान का भी जिक्र आपने कर ही दिया, और मोदी को लेकर भी, क्योंकि हालांकि प्रधानमंत्री है देश के और सभी को चिंता होती है, और सबसे बड़ी बात यह है कि भारत को लेकर अभी तक भविष्यवाणी ये है कि 2020 में हमें किसी और देश को देखने की नौबत नहीं आएगी।
विदेश विदेशी संबंध अच्छे रहेंगे। बिल्कुल। <laughs> हम खुद ही गुरु बनेंगे।
बिल्कुल, तो नए साल को लेकर जो भी शंका है वो उसे हम दूर कर रहे हैं इस प्रोग्राम के माध्यम से। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मदन गुप्ता सपाटू जी, वो आपको बता रहे हैं कि क्या कुछ कंडीशन जो है आने वाले साल में देखने को मिलेगी या 2020 में देखने को मिलेगी। चलिए अब कुछ हाईलाइट्स है देश को लेकर जो 2020 में अच्छी भी हो सकती है, बदल भी सकती है, वो क्या क्या है जान लेते हैं।
देखिए, 2020 सबके लिए अच्छा हो और सबके लिए बुरा हो या सब कुछ अच्छा ही अच्छा हो, ऐसा तो हो नहीं सकता ना।
बिल्कुल, हाँ हाँ,
तो कुछ मेरी अपनी जो ऑब्जर्वेशन है, जो मेरी भविष्यवाणी है 2020 के लिए, वो मैं आ, सभी दर्शकों से शेयर करना चाहता हूँ। एक तो यह है कि प्रधानमंत्री बहुत अच्छी तरह से काम करेंगे और 2021 तक तो अच्छी तरह चलेंगे ही, उसके बाद उनकी कुछ परेशानियां बढ़ सकती हैं। इस साल यानी 2020 में उनका जो स्वास्थ्य थोड़ा सा ढीला हो सकता है और उनकी जो माताजी है उनके स्वास्थ्य का भी बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। एक जो बड़ी बात मैं कहना चाहता हूँ वो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है एस्ट्रोलॉजिकली कि प्रधानमंत्री जी ये दूसरी पारी बहुत सफलतापूर्वक पूरी करेंगे, लेकिन तीसरी पारी में शायद ये प्रधानमंत्री ना बने। एक तो ये बहुत बड़ी भविष्यवाणी मैं बताना चाहता हूँ। दूसरा ये है कि 2020 में ही मोदी जी के साथ साथ उनका कोई और एक सहयोगी और इस राजनीतिक पटल पे छाएगा और हो सकता है जो तीसरी पारी हो तो उसमें वो आ, उनकी उनकी जगह ले सकता है।
शामिल
और अभी जो नागरिक संशोधन जो बिल ये जो नियम चल रहा है इसमें बहुत सारा जनाक्रोश है, तो ये जना जो आक्रोश है ये तकरीबन छब्बीस जनवरी के बाद धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा और हो सकता है सरकार को कुछ और संशोधन इस नियम में करने पड़े।
राहु और बुध का जो आधिपत्य है, इसके कारण जो दूरसंचार व्यवस्था में इसमें कोई सुखद क्रांतिकारी परिवर्तन आएंगे। तो कुल मिला के ये राहु और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इस इंडस्ट्री में भारत अमेरिका से भी आगे जाएगा। और हम अर्थव्यवस्था की बात कर रहे थे तो टैक्स थोड़े से बढ़ाए जाएंगे, जिससे आम आदमी थोड़ा सा परेशान रहेगा।
जी जी। परेशान
जैसे हो सकता है कर में कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा ना हो, और जो मिडिल क्लास है वो थोड़ा पिसेगी।
हम्म हम्म।
जितने भी परिवर्तन किए जाएंगे, नई नीतियां बनाई जाएंगी, वो जो लोअर तबका है उसके लिए तो अच्छी रहेंगी, लेकिन बीच वाला जो भाग है वो ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। और एक थोड़ी सी बात और है कि जो इस बारी चार विरुद्ध जो नेताएं नेता हैं हमारे, हो सकता है हमें उनका शोक सहन करना पड़े और फिल्म जगत से पांच लोगों का वियोग हम सह सकते हैं, ऐसा मुझे पूरे सितारों का देख के लग रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
और एक और है कि जो विश्व में हम काफ़ी आगे बढ़ेंगे, दूसरे देश हमारी ओर ताकेंगे और मैत्री का हाथ बढ़ाएंगे और विश्व गुरु बढ़ने में हम एक कदम और आगे चले जाएंगे।
हम्म।
कैसा रहेगा 2020 आपके लिए? 2020 इसका आरंभ ही, आगाज ही हो रहा है पहली जनवरी को, नए साल को, और दिन पड़ रहा है बुधवार। नया संवत भी होगा 25 मार्च को बुधवार को। दो जीरो दो जीरो इसका टोटल आता है चार, जिसका मालिक है राहु, और राहु देता है कुछ नई बातें, नया जीवन, नई सोच, नया विचार, नई टेक्निक। कुल मिलाकर 2020 में यदि पंचांग की बात करें तो इस बारी राजा होगा बुध। अभिप्राय ये रहेगा कि 2020 में बुध ग्रह और राहु ये सब डोमिनेट करेंगे हमारे जीवन को। 2020 में भारत बनेगा विश्व गुरु, मोदी लीड करेंगे भारत को। इसके अलावा 2020 में क्रांति आएगी कंप्यूटर के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में। जो उपद्रव चल रहे हैं 24 जनवरी के बाद समाप्त हो जाएंगे।
देश को स्थायित्व मिलेगा जब शनि करेगा राशि परिवर्तन 24 जनवरी को। कुल मिलाकर 2020 का जो साल है वो भारत के लिए बहुत ही अच्छा है, बुद्धिजीवियों के लिए अच्छा है। बुद्ध सभी को देगा बुद्धि, सद्बुद्धि, और भारत बढ़ाएगा एक कदम आगे विश्व गुरु बनने के लिए। कुल मिलाकर 2020 सभी भारतीयों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है।
ये हाइलाइट्स हो गई। अब जी बिल्कुल
जी, एक और है कि छह ग्रहण लग रहे हैं इस बार, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और जो पहला ग्रहण तो 10 और 11 जनवरी को ही लगेगा, और जो सूर्य ग्रहण 2020 का होगा वो 14 दिसंबर को लगेगा, यानी एक साल बाद समझिए लगेगा। तो इन ग्रहणों का भी विशेष प्रभाव रहता है।
बिल्कुल, किसी के लिए अच्छा भी हो सकता है वो, किसी के लिए जी
बिल्कुल बिल्कुल ऐसी होता है, कभी किसी के लिए सब कुछ अच्छा नहीं होता, ना ही सब कुछ खराब होता है।
खराब है जी।
लेकिन अब हम देख लेंगे कि हर इंडिविजुअल के लिए जो उनकी चंद्र राशि से बता रहे हैं हम, जो ल्यूनर साइन होता है उसके हिसाब से उनका भविष्य क्या रहेगा।
हाँ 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 हाँ
जो हर एक आदमी को ये जिज्ञासा होती है कि हमारा साल ये कैसा रहेगा, तो हम उसकी बात करते हैं।
क्या रहने वाला जानना चाहता है, जिज्ञासा होती है जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अब ग्रहण, हाँ Rashifal की शुरुआत कर लेते हैं।
पहली राशि से कर लेते हैं, मेष राशि एरीज।
बिल्कुल, दर्शक इंतजार कर रहे होंगे, Rashifal सभी को अपनी पता होती है, वो जानना चाहते हैं कि पूरा एक साल उनका कैसे निकलेगा, तो शुरुआत जी।
बिल्कुल बिल्कुल जी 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 बिल्कुल। हम पहली राशि से बात करते हैं जो रा, मेष राशि है। मेष राशि में क्या है, जो राहु है वो आपके यश, मान, सम्मान और पराक्रम में वृद्धि का संकेत दे रहा है और किसी नए काम की शुरुआत हो सकती है। अगर कुछ नया करना चाहते हैं तो 11 मई से पहले पहले निपटा लें तो वो ज़्यादा सफलतापूर्वक रहेगा। और किसी तीर्थ यात्रा पर भी मेष राशि वाले जा सकते हैं। और अगर नया घर कोई लेना चाहते हैं या बदलना चाहते हैं तो मेष राशि वालों आपके लिए 2020 आपके लिए घर पर ही घर लेके आ रहा है, तो ये एक बहुत बढ़िया मेष राशि के लिए रहेगा।
बिल्कुल
दूसरी राशि टॉरस है, यानी जिसे वृष भी कहते हैं। और वृष में एक खुशखबरी तो ये है कि 24 जनवरी को शनि का ढैया जो तंग कर रहा था, यानी आपके जो काम रुके हुए थे वो 24 तारीख के बाद बनने शुरू हो जाएंगे। और अगर आप नौकरी की तलाश में हैं वृष राशि वालों, तो नौकरी समझिए आपके द्वार खटखटाने वाली है। कोई ईमेल से आपको सूचना आ सकती है या कोई वाद विवाद की स्थिति अगर आपकी राशि के हिसाब से चल रही है तो उसका भी समापन इस बारी हो जाएगा। वाणी पर ज़रूर संयम रखिए, क्योंकि कई बारी आवेश में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाने के चांसेस रहते हैं। तो ये एक हमारा आपको सुझाव है कि बड़ा सोच समझ कर ही कहीं भी पार्टिसिपेट करिए, वाद विवाद में आइए।
बिल्कुल, यानी कि वृषभ राशि वालों को आने वाले साल में संभल कर रहने की भी ज़रूरत है और वाणी पर कंट्रोल करने की बहुत ज़रूरत है।
ज़रूरत है।
आपने बताया कि जी, लेकिन उनको स्पेशली।
वैसे तो सभी को ही है, लेकिन वृष राशि वालों को खासकर।
और दूसरी बात यह है कि नौकरी को लेकर जो चिंता सता रही थी कुछ हद तक वो दूर हो सकती है।
जी जी। बिल्कुल हो जाएगी दूर।
चलिए बिल्कुल।
और तीसरी राशि है मिथुन, जिसे जेमिनाई भी कहते हैं।
हाँ हाँ।
और मिथुन राशि वालों के लिए अगर हम कुछ एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशन देखें तो एक नीच भंग राजयोग इनका बन रहा है, जिसका लाभ इनके कार्य क्षेत्र में मिल सकता है। अगर नौकरी में है तो अगर नौकरी में कोई प्रमोशन रुकी है तो वो हो जाएगी, बिजनेस कहीं रुका हुआ है तो वो आगे चल पड़ेगा, या किसी भी तरह का विवाद है, चाहे वो कोर्ट में है कहीं भी है, वो सॉल्व हो जाएगा। और इनको एक हिदायत है, थोड़ी सजेशन है कि जब पैसों का लेन देन जब हो तो बहुत ही ध्यान से करें। आजकल क्या होता है कि फ़ोन आता है कि आप हमें ज़रा कोड बताइए अपना, आपका व्हाट्सएप ना, आपका पेटीएम नंबर क्या, आपका पेटीएम ख़राब हो गया, आपके बैंक में ब्लॉक हो गया है, और जैसे ही आपने बताया तो आपका सारा कुछ चला जाता है।
हाँ हाँ हाँ। जी। हाँ, पैसों के बिल्कुल, यानी कि अलर्ट रहने की जरूरत है ताकि कोई धोखाधड़ी ना करे इनके साथ, पैसों के मामले में खासकर।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
जी।
और अगर इनका कोई लैंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम चल रही है, कोई ज़मीन जायदाद का मामला पुराना है, तो वो भी इस बारी निपट जाएगा।
ठीक हो सकता है, बिल्कुल।
तो 2020 देखिए इनके लिए भी कुछ ना कुछ लेके ही आया ना।
अच्छी अच्छी बात है, रुके हुए काम सारे ठीक हो रहे हैं इनके।
जी।
चलिए अगली राशि अब।
चौथी राशि है कर्क, जिसे कैंसर कहते हैं, और 2020 इनका मिला जुला रहेगा और किसी विदेशी स्रोत से जुड़ सकते हैं, यानी कुछ फॉरेन से इनकी इनकम आ सकती है।
जी। जी।
कई बार क्या होता है कि हम नेटवर्किंग पर हैं या कहीं बाहर हमें जॉब मिल रही है, बहुत सारी कंसल्टेंसी हमने देखी है, कंसल्टेशन लोग करते हैं और उनको पैसा बाहर से आता है, या कुछ इस तरह की ट्रेडिंग वो कर सकते हैं।
हाँ हाँ। हम्म। बिल्कुल।
संतान के स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा और वाहन चलाते हुए इनको बहुत ही ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
और आजकल तो आपको मालूम है कि फ़ाइन काफ़ी हाई है।
हाँ, ट्रैफिक के नियम काफी टफ हो गए अब तो, ऐसे में जरूरत तो है ही ध्यान रखने की।
बिल्कुल जी। अगर ये घर की डेकोरेशन कर रहे हैं तो उस पर इनका खर्च हो सकता है।
जी।
और इनको भी एक सजेशन ये है कि व्यर्थ के वाद विवाद में ये ना पड़े तो अच्छा रहेगा।
ना पड़े, बिल्कुल, यानी कि अ, अच्छी चीजें भी है, एक सलाह भी है कि वाद विवाद में ना पड़े, नुकसान उठाना पड़ सकता है आगे चलकर।
जी जी
और वाहन चलाने को लेकर भी सावधानी बरते, साथ सज्जा अगर आप करने वाले हैं तो पैसे देखकर खर्च करें।
जी
बिल्कुल।
बिल्कुल। सिंह राशि है पांचवी राशि, जिसे लियो साइन कहते हैं, और इसका आपने देखा होगा कि शेर का मुंह बना होता है जब इसका आइकन होता है।
जी। हाँ।
तो 2019 के मुकाबले 2020 इनका जो है बहुत अच्छा रहेगा, काफ़ी शुभदायक रहेगा।
ज़मीन जायदाद में अगर ये निवेश करना चाहते हैं, कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ कर करें, एकदम पैसा मत लगाएं। उसके लिए कंसल्टेशन ज़रूर कहीं, चाहे एस्ट्रोलॉजिकल कंसल्टेशन है या किसी एक्सपर्ट की कंसल्टेशन ज़रूर लेनी चाहिए। और कई बार क्या होता है कि हम सोचते हैं ये नौकरी छोड़ो यार, चलो वो वाली अच्छी नौकरी है, तो ये इस बार ये गलती ना करें।
बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ।
कुछ लोगों को फ़ायदा होता है नौकरी छोड़ के नई ज्वाइन करके।
हाँ, हाँ, हाँ।
सिंह राशि वालों को खासकर 2020 नौकरी छोड़ने का साल नहीं है, अपने जहाँ पर हैं उसी को ही और इम्प्रूव करें।
बिल्कुल।
कैसा रहेगा 2020 आपके लिए? 2020 इसका आरंभ ही, आगाज ही हो रहा है पहली जनवरी को, नए साल को, और दिन पड़ रहा है बुधवार। नया संवत भी होगा 25 मार्च को बुधवार को। दो जीरो दो जीरो इसका टोटल आता है चार, जिसका मालिक है राहु, और राहु देता है कुछ नई बातें, नया जीवन, नई सोच, नया विचार, नई टेक्निक। कुल मिलाकर 2020 में यदि पंचांग की बात करें तो इस बारी राजा होगा बुध। अभिप्राय ये रहेगा कि 2020 में बुध ग्रह और राहु ये सब डोमिनेट करेंगे हमारे जीवन को। 2020 में भारत बनेगा विश्व गुरु, मोदी लीड करेंगे भारत को। इसके अलावा 2020 में क्रांति आएगी कंप्यूटर के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में। जो उपद्रव चल रहे हैं 24 जनवरी के बाद समाप्त हो जाएंगे। देश को स्थायित्व मिलेगा जब शनि करेगा राशि परिवर्तन 24 जनवरी को। कुल मिलाकर 2020 का जो साल है वो भारत के लिए बहुत ही अच्छा है, बुद्धिजीवियों के लिए अच्छा है। बुध सभी को देगा बुद्धि, सद्बुद्धि, और भारत बढ़ाएगा एक कदम आगे विश्व गुरु बनने के लिए। कुल मिलाकर 2020 सभी भारतीयों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। और नए घर, नए मकान, नए वाहन की खरीदारी इनकी इस साल हो सकती है।
चलिए, ये तो अच्छी बात है कि आप नया वाहन, नया घर खरीद सकते हैं। दूसरी बात ये कि जॉब बदलने की अगर आप सोच रहे हैं तो इस बार ना सोचें। अगर कोई प्रॉपर्टी भी अगर आप खरीदने वाले हैं, क्योंकि ऐसा है कि अगर आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं ऐसी राशि वाले, तो एक बार ज्योतिषाचार्य से जरूर कंसल्ट करिए।
जी।
छठी राशि है कन्या, जिसे वर्गो कहते हैं, जिसका जिक्र हमने पहले भी किया था कि इनका जो मालिक होता है बुध होता है, और इस बारी बुध का काफ़ी डोमिनेशन रहेगी, तो कन्या राशि वालों के लिए तो ये साल काफ़ी अच्छा रहेगा।
जी हाँ। बिल्कुल। हाँ हाँ।
और पहली बात तो इसलिए अच्छा भी रहेगा कि इनकी शनि की ढैया चल रही थी वो भी समाप्त हो जाएगी।
जी। हाँ।
और कोई नए बिजनेस की अगर शुरुआत करना चाहें तो ज़रूर करिए, ये साल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
हम्म,
और कार्य क्षेत्र में जहाँ भी इनका वर्क प्लेस है वहाँ पर भी थोड़ा ध्यान रखें, किसी से बिना मतलब उलझे नहीं, क्योंकि मतभेद ऐसा हो सकता है।
हम्म,
और ऑर्नामेंट्स अगर खासकर जो लेडीज़ हैं, तो एक और खुशखबरी हम बताना भूल गए थे कि 2020 में सोने और चांदी की प्राइसेस थोड़ी कम रहेंगी।
जी। अच्छा।
जितना ये एक उछाल आ गया था अभी दिवाली के आसपास, चालीस हज़ार तक भी पहुंच गया था सोना।
हाँ हाँ। जी। हाँ हाँ।
तो लेडीज़ अब 2020 में अगर कुछ खरीदना चाहें, खासकर कन्या राशि वाले, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा।
बिल्कुल।
और इनके इनको खरीदना पड़ेगा, जैसे कई बार मैरिज आ जाती है, कुछ हो जाता है, फंक्शन आ जाता है, तो आप ना भी चाहें तभी खरीदें, और क्योंकि सस्ता मिलेगा आपको तो ले लेना।
हाँ हाँ। बिल्कुल, और कोई फंक्शन है, कोई कार्य, जी जी। हम्म। बिल्कुल, और बचत अभी से शुरू कर दीजिए तो शायद इसका ज्यादा फायदा होगा। <laughs> नया साल आने वाला है।
और सातवीं राशि होती है तुला, बैलेंस है,
तुला। जी। बैलेंस। हम्म।
लिब्रा जिसे बोलते हैं, जो थोड़े लिबरल भी होते हैं, तो इनके लिए एक खुशखबरी तो नहीं कह सकते, इनकी चौथी ढैया, चतुर्थ ढैया तुला राशि पे आरंभ हो रही है।
बिल्कुल। <laughs>
अब बात वहीं आ जाती है कि जिनका शनि बढ़िया है उनकी ढैया या साढ़े बहुत अच्छी होती है। तो चतुर्थ ढैया इनका शुरू हो रहा है, तो जो लोग बिजनेस से जुड़े हुए हैं तुला राशि वाले, उनके लिए ये बहुत अच्छा समय रहेगा। और सितंबर के आसपास इनकी विदेश यात्रा भी हो सकती है। अब ये विदेश यात्रा आ, हमने कई बार देखा है कि जैसे ना हम खुद तो नहीं चाहते विदेश यात्रा, हमारे कोई जैसे बच्चे गए हुए हैं कहीं बाहर, तो उनकी कोई ऐसी नीड हो जाती है, और बहुत सारे बच्चे गए हैं उनके आगे कोई फैमिली एक्सपेंशन हो रही है तो जाना पड़ जाता है।
चाहिए हो। जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी।
तो एक कहीं अचानक भी तुला राशि वालों को विदेश यात्रा करनी पड़ सकती है और वो काफ़ी इनके अच्छी रहेगी।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो जाएं, एंजॉय करें, बच्चों के पास जाएं, चाहे पर्यटन के तौर पे जाएं।
बिल्कुल।
कुल मिला के तुला राशि वाले विदेश भ्रमण जरूर करें।
जरूर करेंगे, मतलब ये खुशखबरी है। और हाँ विदेश, हाँ वाकई आजकल कई बार ज्योतिष के पास लोग यही पूछने जाते हैं कि हम विदेश जा पाएंगे कि नहीं।
अच्छी चीज़ है आजकल तो। हाँ जी, जी जी
वाकई तो ऐसे में तुला राशि वालों के लिए अच्छा है आने वाला जो साल है, विदेश यात्रा संभव है, चाहे आप घूमने जा रहे हो, चाहे उसके पीछे और कोई भी कारण हो सकता है।
जी जी।
चलिए आगे की राशि।
और आठवीं राशि है स्कॉर्पियो, वृश्चिक राशि, जो मोदी जी की भी है, तो इनकी भी साढ़ खत्म हो रही है, तो उनकी खत्म हो रही है, तो भाई आपकी क्यों नहीं खत्म होगी? अगर आप वृश्चिक राशि के हैं तो ये भी एक अच्छा है और इनके सुखद समाचार मिलेंगे वृश्चिक राशि वालों को, स्कॉर्पियंस को सुखद समाचार, कोई ना कोई कम्युनिकेशन में अच्छा समाचार मिल सकता है, कोई परिवार में बढ़ोतरी हो सकती है, इस तरह के हो जाएगा, कोई नया बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। जी।
और इनको भी वाहन का सुख इस बारी मिलने वाला है, तो कोई पुराना वाहन है तो नया वाहन ले सकते हैं, पुराना घर है तो नया घर ले सकते हैं।
हाँ
कुछ परिवर्तन जो है वो वृश्चिक राशि वालों को आएगा। जैसे कोई बैन उठ जाता है ना किसी चीज़, जैसे वृश्चिक राशि को साढ़े सात साल से साढ़े सती लगी हुई है, तो बैन उठ गया तो वो आपका रास्ता खुल गया, तो यानी टोल प्लाजा बिल्कुल खुला है, <laughs> नो टैगिंग।
हाँ हाँ जी। हाँ जी बिल्कुल। हाँ हाँ। बिल्कुल। तो बदलाव जी। मतलब बड़े स्तर पर भी बदलाव देखने को मिल सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल मिलेगा।
अच्छा।
और अब हम बात करते हैं धनु राशि की।
बिल्कुल।
धनु राशि पे अभी काफ़ी लोगों को बड़ी चिंता हो गई थी कि जो 26 दिसंबर का सूर्य ग्रहण था वो धनु राशि पर था, तो कहीं उनको बहुत ज़्यादा कोई कष्ट ना हो।
जी। ना हो। हाँ हाँ।
लेकिन अभी क्या है कि ज्योतिष के हिसाब से साढ़सती का ये आखिरी चरण है धनु राशि वालों के लिए, तो इसमें भी बहुत सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी।
हम्म, बिल्कुल।
जो शनि होता है ना, जब वो इसको बोलते हैं जब आग में जलाकर सोना बना देता आदमी को, तो धनु राशि वाले जब अब निकलेंगे तो वो बिल्कुल सोना सोने की तरह चमकते हुए निकलेंगे।
हम्म। हाँ, सोने हाँ।
और इनको ज़मीन जायदाद से भी काफ़ी लाभ प्राप्त होगा।
हम्म,
विदेश जाने की अगर सोच रहे हैं, कई बार क्या होता है कि वीज़ा नहीं लगता। हमारे पंजाब के तो बहुत सारे लोग हैं जो बेचारे उनका वीज़ा नहीं लगता, तो एक धर्म स्थान है जहाँ पर छोटे छोटे जहाज़ चढ़ाए जाते हैं और वो मन्नत मानी जाती है कि हमारा वीज़ा लग जाए, और उनके लग भी जाते हैं।
बिल्कुल। हाँ हाँ जो जाना चाहता है। अच्छा। हाँ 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 हाँ।
तो जिनके वीज़ा नहीं लगा या विदेश यात्रा कहीं पेंडिंग पड़ी है वो भी हो जाएगा। और प्रॉपर्टी के लिहाज से भी ये साल अच्छा है और एक लव लाइफ भी इनकी अच्छी रहेगी धनु राशि वालों की।
चलिए।
और दसवीं राशि होती है मकर, कैप्रिकॉन, ठीक है।
मकर। जी। मकर।
और इसका भी दूसरा चरण आरंभ हो रहा है साढ़सती का, और इनको इनको भी विदेश यात्रा का काफ़ी लाभ मिलेगा इस बारी।
साढ़े
जीवन साथी से थोड़ा बहुत एक कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, मतभेद हो सकता है, तो उसको आपस में ही सुलझा लेना चाहिए।
बिल्कुल।
कुछ बच्चे कुछ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहेंगे होंगे, उनकी सोच रहेंगे, तो जो खासकर मकर राशि वाले हैं और वो कंपटीशन में आगे बढ़ेंगे। कंपटीशन सिर्फ एग्ज़ाम में ही नहीं है, खेलकूद में हो सकता है, किसी प्रोफेशन में हो सकता है। वो कंपटीशन के हिसाब से धन मकर राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव, थोड़ा बहुत खट्टा मीठा हो सकता है, लेकिन वो भी नहीं पड़ जाएगा।
बिल्कुल।
तो कुल मिलाकर मकर राशि वालों के लिए भी अच्छा है।
यानी कि मतलब विदेश यात्रा धनु राशि वालों के लिए भी है, मकर राशि वालों के लिए भी है।
हाँ, इस बार इस बार एक चीज़ मैंने कॉमन देखी है कि विदेश यात्राएं बड़ी होंगी।
हम्म।
तो आपने भी देखा होगा कि अगर हमारे देश की बात करें तो पिछले कुछ सालों से बाहर जाने का चलन ज़्यादा हुआ है जी।
ज्यादा हो गया है, चाहे वो घूमने के बहाने ही क्यों ना हो। जी।
और क्योंकि इस बार बुध का आधिपत्य है, डोमिनेटिंग है, बुध भी यात्राएं करवाता है, राहु किसी सॉफ्टवेयर या टेक्निक के लिए बाहर भेजेगा।
हाँ। जी। हाँ हाँ।
तो कुल मिला के 2020 में जो आना जाना है हमारे भारतीयों का, वो विदेशों में काफ़ी रहेगा।
बिल्कुल। और है। चलिए आगे की राशि।
कुंभ राशि जो है, जिसे हम ग्यारहवीं राशि बोलते हैं, जिसका सिंबल घड़ा होता है, तो इस बारी तो घड़ा भर जाएगा इनका, खुशियों से <laughs> खुशियों से घड़ा भरेगा।
हम्म हम्म। यानी कि अच्छी अच्छी जी। जी।
और कुंभ राशि में भी साढ़े का पहला चरण आरंभ हो रहा है 24 जनवरी को कुंभ राशि वालों के लिए, क्योंकि कुंभ राशि का जो मालिक है वो खुद ही शनि होता है, तो इसलिए शनि यहाँ पर कुंभ राशि वालों को काफ़ी फ़ायदा देगा।
फायदा।
इनकी आमदनी में भी वृद्धि होगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी।
जी।
कहीं कहीं सेहत में थोड़ी बहुत ही परेशानी हो सकती, खासकर शनि देता है जोड़ों का दर्द, मस्कुलर पेन्स। तो अगर किसी के बोन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, हड्डी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, वो थोड़ा ध्यान रखें अपना कुंभ राशि वाले।
बिल्कुल, यानी कि स्वास्थ्य पर ध्यान देने की जरूरत है।
स्वास्थ्य पर पूरा ध्यान देना पड़ेगा।
ऐसे तो घड़ा भर जाएगा, लेकिन स्वास्थ्य पर ध्यान जरूर दें।
<laughs> खुशियों का घड़ा भरेगा और थोड़ा, लेकिन साथ साथ आज की डेट में अगर हमारी तरह मोटे हो गए तो कोलेस्ट्रॉल का भी ध्यान रखना पड़ेगा ना जी।
बिल्कुल। जी। हम्म। हाँ, हेल्थ पर ध्यान देना बहुत जरूरी है वाकई।
और अंतिम राशि होती है पाइसेस मीन, जिसकी मछलियाँ सिंबल आपने देखा होगा।
जी।
आ, मुझे लगता है जो बारह राशियों में सबसे बढ़िया मुझे लगा वो मीन राशि वालों का रहेगा।
हम्म हम्म। अच्छा। जी।
तो मीन राशि वालों का सबसे पहला तो यह है कि इनको समाज में एक बहुत बड़ी अच्छी पहचान मिलेगी, उनका सामाजिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। जैसे आपने देखा कई लोगों को ऑनर मिलता है, अवार्ड मिलते हैं या सोशल रिकॉग्निशन मिलती है, कहीं ना कहीं उनके कामों की प्रशंसा की जाती है।
हम्म।
तो कुछ ऐसा मीन राशि वालों के लिए मुझे लग रहा है। इनको सौगातें भी मिलेंगी, एक दूसरे से जैसे वही जैसे अवार्ड ऑनर्स की बात हुई और इनका कहीं धन अगर रुका हुआ, कई बार आपने देखा होगा बहुत आदमी परेशान है कि किसी को पैसा उधार दिया था या सहयोग के लिए दिया था तो उनके बेचारे के मोबाइल ही ऑफ मिलते हैं कि जब पैसे की ज़रूरत होती है तो उनका जो रुका हुआ धन है, कहीं भी रुका हुआ है, वो वापस आ जाएगा और संतान सुख इनको प्राप्त होगा और ये अपने बच्चे भी हो सकते हैं या फिर परिवार में किसी न किसी तरह की और एक्सपेंशन हो सकती है।
हम्म। जी। हम्म। नहीं जी। हम्म। जी। हम्म।
और स्वास्थ्य की दृष्टि से ये जो शनि का गोचर है ये काफ़ी इनको लाभप्रद रहेगा।
जी।
शनि के कारण इनको सेहत की कोई परेशानी नहीं होगी।
जी।
तो कुल मिलाकर बारह राशियों में सबसे ज़्यादा जो ठीक लगा मुझे कर्क राशि और मीन राशि, इनके लिए काफ़ी 2020 अच्छा।
मीन राशि काफी अच्छा रहेगा। मीन आखिरी राशि है, लेकिन काफी चीजें आपके लिए लेकर आने वाली है, मतलब यानी कि एक मान सम्मान मिलने वाला है, जैसा कि आपने बताया।
जी जी जी।
रुका हुआ धन अगर कहीं है तो अगले साल यानी कि इस 2020 में वो आ सकता है आपके पास।
बाकी देखिए, नया साल है, हमें उसका स्वागत करना चाहिए और नए साल में हमें क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए ये भी तो ज़रूरी है ना।
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल, क्या क्या नए साल में आप अ,
अब जैसे हमारे बहुत सारी ज्वलंत विषय हैं कि हमारा जो राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक ये काम थोड़ा सा ख़राब हो रहा है कि हमारा कितना नुकसान हो रहा है जब हम सांप्रदायिक दंगों में उलझ जाते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
अब ये 2019 का जो वर्षांत था ये कोई बहुत अच्छा नहीं निकला, तो हमें तो ये आशा करनी चाहिए कि हम अपने देश को आगे बढ़ाएं। जो हमारी प्रॉपर्टी है, राष्ट्रीय संपदा है, जो नेशनल प्रॉपर्टी है, रेलवेज है, सड़क है, इसमें कहीं हम पत्थर मार मार कर उसको जलाकर अपना ही नुकसान कर रहे हैं। ये लोग हमें समझना चाहिए।
बिल्कुल।
नए साल पर एक संकल्प लिए जाते हैं, तो मैं मेरी तो आप सभी से अपील है कि ऐसे लोगों को समझाएं जो देश का नुकसान कर रहे हैं, जो देश का खाते हैं दूसरे की जगह का गाते हैं और अपने देश से प्यार नहीं करते और धर्म के मामले में या सांप्रदायिक हो जाते हैं। तो हमें तो देश को एक राष्ट्रीय स्तर पर आगे ले जाना है। विश्व गुरु हम कैसे बनेंगे अगर हम इन्हीं छोटी-छोटी बातों में उलझे रहें। तो हर व्यक्ति आज एक संकल्प ले कि 2020 में हम जो पार, पारस्परिक और हमारा पारंपरिक सौहार्द है उसको हम बना कर रखें।
बिल्कुल।
इससे बड़ा संदेश तो और हम ज्योतिष की दृष्टि से भी नहीं दे सकते, लेकिन फिर भी मेरे ये, मुझे ये पूरे आश्वासन है कि 2020 जो है, क्योंकि बुध जो है वो सद्बुद्धि देगा सभी को और हमारा देश बहुत आगे बढ़ेगा।
हो ही नहीं सकता। वाकई। हाँ हाँ।
इन्हीं शुभकामनाओं के साथ Khabrain Abhi Tak के सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार, शुभकामनाएं। कैसा रहेगा 2020 आपके लिए?
2020 इसका आरंभ ही, आगाज ही हो रहा है पहली जनवरी को, नए साल को, और दिन पड़ रहा है बुधवार। नया संवत भी होगा 25 मार्च को बुधवार को। दो जीरो दो जीरो इसका टोटल आता है चार, जिसका मालिक है राहु, और राहु देता है कुछ नई बातें, नया जीवन, नई सोच, नया विचार, नई टेक्निक। कुल मिलाकर 2020 में यदि पंचांग की बात करें तो इस बारी राजा होगा बुध। अभिप्राय ये रहेगा कि 2020 में बुध ग्रह और राहु ये सब डोमिनेट करेंगे हमारे जीवन को। 2020 में भारत बनेगा विश्व गुरु, मोदी लीड करेंगे भारत को। इसके अलावा 2020 में क्रांति आएगी कंप्यूटर के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में। जो उपद्रव चल रहे हैं 24 जनवरी के बाद समाप्त हो जाएंगे। देश को स्थायित्व मिलेगा जब शनि करेगा राशि परिवर्तन 24 जनवरी को। कुल मिलाकर 2020 का जो साल है वो भारत के लिए बहुत ही अच्छा है, बुद्धिजीवियों के लिए अच्छा है। बुध सभी को देगा बुद्धि, सद्बुद्धि, और भारत बढ़ाएगा एक कदम आगे विश्व गुरु बनने के लिए। कुल मिलाकर 2020 सभी भारतीयों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है।
बिल्कुल, और वाकई आपने जो चीजें बताई है वो सभी के लिए काफी लाभप्रद होंगी, लोग इससे सीखेंगे जरूर।
जी, जी।
और आपने जो संदेश भी दिया वो भी जाना बहुत जरूरी है कि एक परिवार की तरह अगर देश को लेकर चला जाए, चाहे वो घर की ही बात क्यों ना हो, घर में भी आजकल लोग बहुत जल्दी सेपरेट हो जाते हैं, तो एक परिवार अगर इसे समझा जाए तो ज्यादा अच्छा होगा।
जी, जी, जी। हाँ।
19 के कंपेयर 2020 और बेहतर हो, बेहतर करने की कोशिश हमेशा करनी चाहिए। इसी के साथ ही आप, हमने आपको बताया कि एक साल में आप क्या अच्छा होने वाला है, क्या बुरा हो सकता है, और जो बुरा होने वाला है उसके उपाय भी होते हैं, उससे बचकर आपको रहना है।
जी।
सपाटू जी, बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो आने के लिए, तमाम जानकारी देने के लिए।
आपका भी बहुत धन्यवाद।
जी चलिए, इसी के साथ ही इस प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही। मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।